हेलो इन्वेस्टर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Share Market में। आज आपसे बात करेंगे reliance infrastructure के बारे में। तो देखिए यहाँ पर कुछ पॉजिटिव पॉइंट है उनके ऊपर भी बात करेंगे और कुछ नेगेटिव पॉइंट है उनके ऊपर भी बात करेंगे। पहले तो कंपनी पर थोड़ी सी नज़र मार लेते हैं। कंपनी की बात करें तो कंपनी इस टाइम अराउंड है 1833 करोड़ की मार्केट कैप। करंट प्राइस की बात करें तो 69.7 है, ये थोड़ा सा फ्लक्चुएट हुआ है। जो अभी करंट प्राइस है वो यहाँ पर थोड़ा सा फ्लक्चुएट की वजह से ऊपर नीचे हो चुका है, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। तो बुक वैल्यू की बात करें तो थ्री थ्री फिफ्टी मतलब कि साढ़े तीन सौ की बुक वैल्यू है। तो एक चीज़ ना बड़ी ही ज़्यादा पॉजिटिव है। देखिए अगर करंट प्राइस की बात करें तो अराउंड मान लीजिए सेवेंटी सेवेंटी रुपीज़ के पास भी है, लेकिन जो उसकी बुक वैल्यू है वो उससे फाइव टाइम ज़्यादा है, जो कि बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन है। अगर कंपनी किसी वजह से बैंक होती है, जीरो हो जाती है, तब आपको बुक वैल्यू के अकॉर्डिंग भी पैसे दिए जाएँ तो आपको काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा फ़ायदा हो सकता है। तो ये तो पॉजिटिव साइन हो गया। अगर फिफ्टी टू वीक लो की बात करें तो उन्नीस रुपये का लो बनाया, हाई की बात करें तो एक सौ नौ रुपये का हाई बनाया। डिविडेंड यील्ड कंपनी की जीरो जीरो है। कंपनी आपको सभी को पता है कि लॉस में है, तो कंपनी यहाँ पर आपको डिविडेंड नहीं दे रही है पिछले कुछ टाइम से। फेस वैल्यू दस की है, अगेन एक पॉजिटिव साइन ले सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि अगर शायद कंपनी अगर अच्छी अभी से स्टेबल होना शुरू कर देती है तो आगे जाके आपको शायद स्टॉक स्प्लिट भी दे, लेकिन उस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा टाइम देखने देखने देना पड़ेगा, तो उसके ऊपर हम बात नहीं करेंगे। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो माइनस फाइव, पहले ये माइनस टेन के अराउंड था, तो कंपनी ने इसे कम किया है, एक पॉजिटिव साइन है, लेकिन अभी भी काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव है। देन बात करते हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, तो कैपिटल एम्प्लॉयड टेन है, अराउंड फिफ्टीन सिक्सटीन के पास होना चाहिए, लेकिन जिस हिसाब की कंपनी अभी ट्रेड कर रही है तो यहाँ पर ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस करना थोड़ा सा गलत हो जाएगा। कंपनी के बारे में सभी सभी को पता है, तो इसके ऊपर अगर डिटेल में अगर ज़्यादा जाएंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि कंपनी के पास काफ़ी ज़्यादा कॉन्स हैं, हम सभी को उस चीज़ के बारे में पता है। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें देखनी पड़ेगी। अगर हम पिछले अगर पाँच दिन का यहाँ पर चार्ट देखें तो माइनस छः परसेंट की गिरावट है, वन मंथ में तेरह परसेंट की गिरावट है। सिक्स मंथ की बात करें तो वन हंड्रेड फिफ्टीन परसेंट के रिटर्न दिए हैं, छः मंथ में आपके पैसे को डबल कर दिया। और मैक्स चार्ट आप देखिए अभी भी रेड में है। देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको समझनी चाहिए, अगर आपको वो चीज़ें समझते आती हैं तब आपको काफ़ी ज़्यादा पैसा बनाने में हेल्प होगी। ये कंपनी 2003 से लेके 2019 तक एक आ, बोल सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा डामाडोल में रही। कंपनी बहुत अच्छे चल रही थी, लेकिन उसके बाद कंपनी में लगातार गिरावट देखने के लिए मिली और पिछले कुछ टाइम से कंपनी बिल्कुल ज़ीरो हो चुकी है। 2020 के बाद तो यहाँ पर आप बोलिए कि ज़ीरो हो चुकी है। यहाँ पर कंपनी हमें थोड़ा सा जंप दिखा रही है, उसके पीछे रीज़न क्या है कि मार्केट में एक तो लिक्विडिटी काफ़ी ज़्यादा आ चुकी है, पैसा ज़्यादा आ रहा है, नए नए रिटेल इन्वेस्टर आ रहे हैं, अराउंड फिफ्टीन लाख पर मंथ नए इन्वेस्टर्स आ रहे हैं, तो इतने लोग आ रहे हैं तो वो ऑब्वियस है कि पैसा भी अच्छा खासा इन्वेस्ट करेंगे। जब मार्केट में पैसा आ रहा है तो वो क्या करते हैं रिटेल इन्वेस्टर, ये गलती मैंने भी करी थी जब हम नए नए मार्केट में आए थे तो हमें भी लगता था कि जितना सस्ता शेयर है उतना अच्छा शेयर है, क्योंकि अगर हमें लगता था कि अगर हम दस पैसे का शेयर बाय करते हैं और वो अगर बीस पैसे का होता है तो हमारा पैसा डबल हो जाएगा, लेकिन हमें ये नहीं पता था कि वो दस पैसे का क्यों था, क्योंकि कभी वो शेयर बहुत ऊपर ट्रेड करता था, बाद में कंपनी में कोई फ्रॉड निकला, कंपनी में कोई मतलब मिसहैपनिंग हुई, जिसकी वजह से वो स्टॉक दस पैसे का आ गया। ये चीज़ें हम नहीं समझते थे, फंडामेंटल हम नहीं देखते थे, ये गलती जो हमने करी, हम नहीं चाहते कि आप भी करें, तो आपको ये चीज़ समझनी चाहिए। लेकिन दूसरा पॉइंट ये है कि कंपनी की बुक वैल्यू अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, कंपनी स्ट्रगल कर रही है, फंड रेज करके अपना जो डेट है उसे कम करने की कोशिश कर रही है। तो इन केस अगर ऐसा होता है तो ये सेवेंटी रुपीज़ का जो आपको स्टॉक देखने के लिए मिल रहा है, ये आपको शायद आने वाले टाइम में 200, 300, 400 तक भी देखने के लिए मिले, कोई बड़ी बात नहीं है, ये ये चीज़ हो सकती है। लेकिन उसके लिए आपको यहाँ पर पेशेंस रखने पड़ेंगे, क्योंकि अगर बात करें ऑल टाइम हाई की तो कभी ये स्टॉक अराउंड 2500 के पास भी गया था, 11 जनवरी 2008 की बात है, तो ये दिखा रहे हैं कि ये पच्चीस रुपये, पच्चीस सौ रुपये तक भी गया था। तो अगर आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हैं तो डेफिनेटली इन्वेस्टमेंट कीजिए, लेकिन आपकी इन्वेस्टमेंट इतनी कम होनी चाहिए कि अगर इस स्टॉक में आपको गिरावट देखने के लिए मिलती है, स्टॉक आपको नीचे आता हुआ देखने के लिए मिलता है, तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, आप यहाँ पर उस जो आपको लॉस होगा उसे आप झेल सकें। अब इसके आप कह सकते हैं रिस्क मैनेजमेंट। अब रिस्क मैनेजमेंट कैसे करना है, तो सिंपल सी बात है, देखिए अगर आप कभी भी बहुत ज़्यादा रिस्की स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो अपने पोर्टफोलियो का maximum to maximum two percent invest कीजिए। उसमें क्या होगा कि अगर आपको लॉस होता है तो आपको इतना बड़ा लॉस नहीं होगा। मान लीजिएगा अगर आपका सौ रुपये का पोर्टफोलियो है तो उसमें से आप यहाँ पर दो रुपये पहले इन्वेस्ट कीजिए। अगर आपको दो रुपये के ऊपर ज़्यादा